अस्सलाम वालेकुम welcome to Suhana ki Duniya. तो यहाँ मेरी गुड मॉर्निंग हो चुकी थी, मैंने सोचा अपनी routine आपसे शेयर करूँ। सबसे पहले जब मैं सोकर उठी तो मैंने सोचा कि मैं अपने लिए कबाब फ्राई कर लेती हूँ, क्योंकि मुझे अंडा पराठा खाने का और कोई और चीज़ खाने का कोई दिल नहीं चाह रहा था, तो इसलिए मैंने फिर कबाब फ्राई कर लिए। उसके बाद अम्मी ने कहा कि आज हमें इम्तियाज़ जाना था, इम्तियाज़ आ गए। अम्मी जल्दी जल्दी बाकी चीज़ें ले रही थी और सब्ज़ी वाली जगह पे मैं आ गई थी। जब भी सब्ज़ी लेनी होती तो हमेशा अम्मी कहती हैं कि Suhana तुम जाके सब्ज़ी ले लो, क्योंकि मुझे आइडिया होता है कि क्या चीज़ ख़राब है और क्या चीज़ ख़राब नहीं है, तो मुझे मैं सही पहचान लेती हूँ, वही चीज़ लेती हूँ। अम्मी ने माशाल्लाह मुझे इतना अच्छा गाइड किया हुआ है कि यहाँ से सब्ज़ी इस तरह से मत लेना, यहाँ की ख़राब होती है ये चीज़। तो पर बहन भाइयों में सबसे ज़्यादा ना इस चीज़ का आइडिया मुझे ही, तो हमेशा सब्ज़ी लेने फिर मैं ही चली जाती हूँ इम्तियाज़ में। यहाँ अम्मी मीट ले रही थी तो वो मैंने देखा और बाकी यहाँ वापसी हो चुकी थी क्योंकि मैंने आपको पूरी इम्तियाज़ की हर चीज़ नहीं दिखाई। एक पूरी हिम्मत भी नहीं हो रही थी कि पूरी ग्रॉसरी की आपको वीडियो दिखाऊँ लेते हुए। तो यहाँ पे वापसी में मुझे मिल्क लेना था और दही लेना था, तो अम्मी शॉप में आ गई थी और यहाँ हमने उन्हें बॉक्सेस दिए, उन्होंने हमें मिल्क एंड योगर्ट डाल कर दे दिया था। और अब मैं Rehmatesheereen आ चुकी थी। मैंने Rehmatesheereen की प्रॉपर वीडियो नहीं बनाई, जस्ट पिक्स ली थी, तो मैंने सोचा कि मैं वो आपके साथ शेयर कर देती हूँ। और यहाँ की वीडियो बनाने का मकसद ये था कि Rehmatesheereen की जो सबसे फास्ट फूड की जो सबसे बेस्ट बेस्ट चीज़ें वो मैं आपको बता सकूँ। तो यहाँ के जो चाउमीन थे वो बहुत अच्छे थे, क्लब सैंडविच और ग्रिल सैंडविच भी बहुत अच्छे थे और यहाँ का लज़ानिया बहुत ज़बरदस्त था, आप ज़रूर ट्राई करें। और पिज़्ज़ा सैंडविच भी बहुत अच्छा था। सिंगर बर्गर और प्लस चीज़ तो इनके होते ही अच्छे हैं और ये जो पिज़्ज़ा सैंडविच था ये भी बहुत अच्छा था, आप लोग ज़रूर ट्राई करेंगे। वैसे आपको अगर Rehmatesheereen का पूरा व्लॉग इन्फॉर्मेशन देखनी तो मैंने बनाया हुआ है, वो मैं कमेंट में नीचे लिंक डाल दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। रात को फिर मम्मा पापा का मूड हो गया था कि हम चाय के होटल जाते हैं, चाय पीते हैं, तो हम चाय पीने आ गए थे। या मैं और मेरी सिस्टर जब भी आते हैं टिश्यू से ये वाला गेम खेलते हैं, तो आपको दिखाती हूँ किस तरह से कितना प्यारा सा बन जाता है टिश्यू से। उसके बाद थोड़े से फ्राइज़ मंगवा लिए थे वैसे ही, ताकि ज़ुबान का टेस्ट अच्छा हो जाए। और सबसे पहले अंकल गुड़ वाली चाय ले आए थे जो मेरी मम्मा और मेरी सिस्टर को बहुत पसंद है, और साथ मिलाई ले आए थे, तो इन्हें मिलाई डालकर चाय पीना बहुत पसंद है माशाल्लाह से। और मुझे तो बिल्कुल चाय में ना मिलाई पसंद है ना इलायची पसंद है, तो मुझे सादी स्ट्रॉन्ग टी पसंद है। तो ये अपने लिए मिलाई डाल रही हैं यहाँ पे। आप लोग भी मुझे कमेंट पर बताना है कि आप लोग को कैसी टी पसंद है, मिलाई वाली पसंद है या सादी स्ट्रॉन्ग टी पसंद है। वैसे मुझे आज का व्लॉग बनाना नहीं था, लेकिन बस वीडियोस बन गए और अचानक से व्लॉग मैंने सोचा कि मैं डाल ही देती हूँ।
और यहाँ पे हमारी चीनी वाली चाय आ चुकी है, जिन्हें चीनी वाली पीनी है वो चीनी वाली पी रहे हैं और साथ लच्छेदार पराठा आ गया तो पराठे के साथ चाय पीने का मज़ा ही कुछ और होता है। बहुत दिन हो गए थे मैंने चीनी वाला पराठा नहीं खाया था तो मैंने अंकल से कहा कि अंकल मुझे आप चीनी वाला पराठा ला कर दें तो चीनी वाले पराठे से खाकर और मज़ा आ गया। अगर मेरी आज की routine अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.